हाई गाईज वेलकम बेक टो माई चैनल कैसे हो आप सब उमिद करते हूं मेरे सारे फ्रेंट्स एकदम ठीक ठाक होंगे आज का वीडियो काफी हाई रिवेस्टेड वीडियो है टाइडल देखे आपको आज का टॉपिक पता चल गया होगा आज मैं आपको बताऊंगी कौन से क्रीम मूशिराइजर में अपने चेहरे पर लगाती हूं कि सबसे ज्यादा कमेंट है कि दी आपके खुब सर्थ चेहरे का राज क्या चैरा इतना साफ कैसे है ग्लोइंग स्किन कैसी है ऐसा क्या आप अपने फेस पर यूज करते हैं जिससे कि आपके चैरे पर इतनी फेस क्रीम ठीक है फोर स्किन इलुमिनेशन और यह बिलकुल सेफ है कोई भी स्किन वालों को सूट करता है और यह आपके खिन को ब्राइट बनाता है आपके फेस पर अगर जिते दाग दपे वगरा हो जाते हैं चोटे मोटे टैनिंग हो जाती है जैसे उनको भी क्लीन करता और चेहरे call में यह अच्य को अच्छा बनाता है है और जा आपकी स्किन को नैच्रल ग्लो देता है अंदर से को तो बहुत एच्छा है यह और इसके ग्रीडियन्ट है वह रहता हैं और यह क्रीम करने में और यह मेरेशिज़ से लाड़ाए जावाएं चैंडीक मैं आपको बताऊंगी आपको इन में से जो अच्छा लगे जो आपके टाइप का लगे आप वो यूज करें मैं आपको कुछ सजेशन बता रही हूं कि यह यह चीज़े आप यूज कर सकते हैं ठीक है तूसरी चीज मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगी जो कि बिल्कुल जाएजर नाम है लेकिन है ओइल फ्री मलाई है तो उसका मतलब यह नहीं चिप चिप आया चीक है बिल्कुल लाइट वेट है फोर नैरिशिंग स्किन को नैरिश करता है स्किन को ड्राय नहीं होने देता स्किन को ग्लोइंग बनाता है प्रोपर मोईश्यर देता है और आप तो इसके में आताक है तो यह वाला भी आप चाहे तो आप यूज़ कर सकते हैं को बसके और डर्मेट्रोजिकली टैस्टेड है में अचेते हो गया तीसरा आ नहीं मैं आपको देना चाहूंगी को आप यूज़ कर सकते हैं मामा आर्थ इंगा अलोवीरा ओईल free face moisturizer with aloe vera and ashwagandha, यह aloe vera ashwagandha से बना है, सारे ingredient बिलकुल natural है, natural चीजों से बने है, इन में chemical नहीं है, ingredient बिलकुल ठीक है, तो कोई side effect भी नहीं होगा, ठीक है, dermatologically tested है, सारे cream moisturizer है, suits for all skin type, normal oily or dry, कोई भी अबर skin type पो sit करेगा, तो एक यह हो गया, इसके बाद से, जो है, again, यह मैं काफी use करते हूँ, mama arts का vitamin C, daily glow face serum, जो आजकल आप मुझे काफी देख रही होंगे, use करते हुए, यह तो यह भी dermatologically tested है, suits for all skin type, कोई भी skin type पो suit करते है, तो यह सारे में से पते है, कि आप बोलेंगे दिदी कौन सा, use करे confusion है, आप नीचे description में link होंगे, उस पे click करेंगे, सही से समझना, कि क्या हमारी skin के लिए अच्छा आपको समझ आ जाएगा, कुछ समझ में आ जाएगा आपको, चेक करके, तो जो आपको अच्छा लगे, वो आप ट्राइ करके देख सकते हैं, और एक ही चीज का अपनी skin को आदी नहीं बिनाना चाहिए, कि हम अभी यह use करने करें, हमारी skin उसके आदियो जाती है, फिर आपको कुछ और कहीं लगाते हैं, तो वो आपके skin को सूट नहीं करता है, आपको बदल बदल के ही लगाना चाहिए, इस बार यह लगाया, अगली पर दूसरा आप ट्राइ किया, वो अच्छा होता है, या फिर कोई बहुत ज्या काफी कोमन है, बहुत लोग इसको यूज करते हैं, तो ये भी मैं यूज कर लेती हूँ, मिरे हस्बन का फिवरेट है, खास करते हूँ, मैं तो दूसरे भी यूज कर लेती हूँ, लेकिन मैं ये भी यूज करते हूँ, यह सही है, जैसे कहना आपकी skin पर dead skin नहीं होते हैं, वाइजर्स ब्रैकेट्स नहीं होते, क्रीम लगाने का मज़ावी तो भी आता है, वरना खुर्दरी-खुर्दरी स्किल लगती है, तो एक बरी अच्छी से स्क्रब कर लेना चाहिए, हफते में तीन दफा कम से कम कर लो, एक दिन छोड़ के कर लो, आप किसके नच्छी रहती ह है न, तो यह थी कुछ क्रीम जिनके लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन वोक्स में डाल दूगी, जहां से आप चेक आउट कर सकते हैं, ठीक है, तो यह था मैं आज को वीडियो उमेद करती हूँ, आपको बहुत पसंद आयो, वीडियो अच्छा लगाओ, तो लाइ बाइ बाइ